इस सबी के बाद में हमने जानने की कोशिश की कि किस तरह से लोगों को ये कारिक्रियम अच्छा लगा और किस तरह के उनके सुझाव रहे तो आईएगा देखते हैं कुछ लोग जो वहाँ उस कारिक्रियम के दौरान उपस्तित थे उन्होंने क्या फीडबेक हमारे साथ शेय प्रोग्राम बहुत अच्छा रहा सारी उन्होंने नौलेज जितनी में MSME और रास्तान की उसके बारे में पूरी डिटेल बताईए और लोगों की जो प्रॉब्लम्स थी उनको इंडवेजिली उन्होंने सॉल किया है आगे भी उन्होंने कहा है कि कोई भी चीज हो इस बार उनका जनोंने इस तरह की अच्छे प्रोग्राम दी हैं बहुत जो नौलेज़िव प्रोग्राम था था तैंक्यू सार्ग आज का जो प्रोग्राम था रिगारिंग नई बिनिस आप कैसे खोल सकता हैं और स्मार्टली उसको कैसे प्लान करें पहले मलब पेपर प्र प्र प् इंडिस्ट्री में भूल जाते हैं इसको लाप नहीं ले पाते हैं उसको लेके बहुत ही इंटरेक्टिव शेशन रहा जिटो के दुवरा ये मेरा परसनली पहला सेशन था जिटो के अंदर में और बहुत ही इंफोर्मेटिव रहा धनिवार हैलो डिटो का ये प्रोग्रम काफी एनलाइटिंग था अपकमिंग और नए जो बिजनसमेन जो सोचना बिजनस के लिए सोचना चाह रहे हैं उनके लिए काफी जानकारी वाला था विश्णु जी की बाते सोनकर काफी नॉलेज मिला और एक चीज जो सबसे अच्छी लगी कि ऐसे बहुत कम लोग हैं जो इ थेंक क्यों सीज के लिए एंड थैंक्स टू जीतो उदेपुर्द्वारा आयोजीत राज कुमार जी सुराना के नेत्रतों में आज का यह क्रारीकम मुझे लगता है कि जेन समाज के लिए जो विश्णु जी गोयल ने लेंड उसेज के बारे में बताया है जेन समाज में अ फ्ल Orange ब काई शांदार प्रोग्राम हमें बहुत कुछ संवनेगे लेंड कि कैसे हम ज हम जमीन दे सकते हैं कैसे हम कुछ प्रोडक्शीन कर सकते हैं उस पर कैसे हम कंतर प्रोग्राम काफी अच्छा था और काफी कुछ चीजों कह सुनने का मुका मिला जो चीजinga को मालूम न लेटेस्ट अमेंडमेंट्मेंट्स और नोटिफिकेशन को राजस्तान एंग राजस्तान स्टेट तो मेरा एक्स्पेरिंस काफी अच्छा था यहां पर से विश्ण गोवल ने हमको बताया बहुत सारी चीज़े बताई स्टेश्ट अमेंडमेंट्मेंट्मेंट्स उष्केर ना बताया घुल खेले काफी शवस्ट रहे मेरा देश हिंदूस्तान धन्यबाद इनी सब्दों के साथ मैं अब सभी से जादत चाहूंगी खिलकेलाते रहे, किल भी हिं जास्त रहे, स्वस्ट रहे, व्यस्त रहे और हाँ कोरोना से बच के रहिए बहन्यवाद